Guys welcome back to my channel. कैसे हो आप सब लोग? गाइस आज से कुछ दिनों पहले मैंने अपने चैनल पे Insight Pro के इस HD Foundation का एंड Insight Pro के इस full coverage foundation का रिव्यू शेयर किया था। अब जो मुझसे सबसे ज़्यादा क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं वो ये है कि इन दोनों में से ज़्यादा बेहतर कौन सा है। ब्रांड ने ना इन्हें एक साथ ही लॉन्च कर दिया, तो इसलिए लोग बहुत कंफ्यूज हो चुके हैं कि अभी वो कौन सा ले। अगर क्या होता है ना, कोई फाउंडेशन मान लीजिए आज लॉन्च हुआ है तो हर कोई इसके बारे में ही बात करेगा, और मान लो ये वाला फाउंडेशन छः महीने बाद लॉन्च होगा तो तब तक क्या हो जाता है, हमें क्लियर हो जाता है। हम इतनी सारी वीडियोस देख लेते हैं कि हमें पता लग जाता है कौन सा ज़्यादा बेहतर है। हम जिस भी यूट्यूबर को फॉलो करते हैं, जिस पे हम ट्रस्ट करते हैं, हम उस पर ट्रस्ट करके उस प्रोडक्ट को ख़रीद लेते हैं। अब हुआ क्या, ये दोनों ही फाउंडेशन एक साथ ही लॉन्च हुए और मैंने भी एक साथ ही इनका रिव्यू अपने चैनल पे शेयर कर दिया। और इतना ही नहीं, जैसा कि मैं अपनी शॉर्ट्स वीडियो में ऑक्सीडेशन टेस्ट करती हूँ फाउंडेशन का, तो मैंने इन फाउंडेशंस का ऑक्सीडेशन टेस्ट भी कर दिया। मतलब मैं अपनी तरफ से काम निपटा चुकी थी इन फाउंडेशंस का, लेकिन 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 बहुत सारे क्वेश्चंस ये आ रहे हैं कि अब इन दोनों में से ज़्यादा अच्छा कौन सा है। मुझे मेरी जो सब्सक्राइबर्स है वो पूछती हैं कि दी कौन सा ले ले, ये ले ले या ये ले ले। तो मुझे लगा चलो मैं ना एक शॉर्ट वीडियो फटाफट से बनाती हूँ और मैं उसमें आप सबका आंसर दे दूँगी। लेकिन मुझे ऐसा लगा कि अगर मैंने शॉर्ट वीडियो बनाया ना, फिर कहीं ना कहीं कोई ना कोई पॉइंट ऐसा रह जाएगा जिससे आपको फिर से कंफ्यूजन हो सकता है। सो इसलिए शॉर्ट वीडियो बनाते बनाते मैंने कैमरा एंगल चेंज किया और अब मैं लॉन्ग फॉर्मेट में आपको आज बताने वाली हूँ कि इन दोनों में से कौन सा फाउंडेशन ज़्यादा अच्छा है, किस टाइप के स्किन के लिए कौन सा ज़्यादा बेहतर रहेगा। तो जो भी डाउट्स होंगे ना आप सबके इन फाउंडेशंस को लेके कि आपको ये लेना चाहिए, ये लेना चाहिए, वो आज इस वीडियो में मैं आप सबके क्लियर कर दूंगी बहुत अच्छे से। सो वीडियो में एंड तक बने रहना। मतलब इन दोनों में से भी मेरा एक फेवरेट बन चुका है जिसे मैं मतलब डेली बेसिस पे यूज़ कर सकती हूँ। अगर घर से बाहर जा रही हूँ, अगर मुझे बहुत नेचुरल लुक चाहिए तो मैं इनमें से एक फाउंडेशन यूज़ कर रही हूँ, वो मैं आपको एंड में बताऊँगी। तो चलो फटाफट से ना मैं अब आपको अप्लाई करके दिखाती हूँ फाउंडेशन, क्योंकि डिटेलिंग मैं आज की इस वीडियो में क्लियर नहीं करूँगी, क्योंकि इनकी डिटेलिंग मैं बहुत अच्छे से अपने चैनल पे इसकी भी कर चुकी हूँ, इसकी भी कर चुकी हूँ। तो उन दोनों वीडियोस को आप चेकआउट कर लेना, लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी। तो अभी सिर्फ मैं आपको इसका एप्लीकेशन पार्ट दिखाती हूँ, इनकी फिनिश दिखाती हूँ और अपना ओपिनियन बताती हूँ इन फाउंडेशंस को लेके। मैंने अपने स्किन को अच्छे से मॉइस्चराइज कर लिया, then उसके बाद प्राइमर भी यूज़ कर लिया था। प्राइमर के बाद अब मैं लगा रही हूँ फाउंडेशन। सबसे पहले मैं यूज़ कर रही हूँ Insight Pro का HD Foundation. जैसा कि मैं आपको पहले बता चुकी हूँ कि मैं इसकी डिटेलिंग आज की वीडियो में शेयर नहीं कर रही हूँ, क्योंकि ऑलरेडी मैं इनकी डिटेलिंग शेयर कर चुकी हूँ अपने चैनल पे। डिटेलिंग जाननी है तो उन वीडियोस को चेकआउट कर लेना, लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। डॉट डॉट करके मैं इसे अप्लाई कर लूँगी और उसके बाद ब्लेंड करने के लिए मैं यूज़ करूँगी मार्स का फाउंडेशन ब्लेंडिंग ब्रश। ये बहुत ही अच्छा ब्रश है।
आपको ये सिंगल भी मिल जाएगा, अराउंड थ्री हंड्रेड के आसपास ये ब्रश आपको ऑनलाइन मिल जाएगा और सच में ये ब्रश बहुत ही ज़्यादा अच्छा है। मुझे तो मार्स के जो ये गोल्डन वाले ब्रशेज़ हैं ना, सच में बहुत ही ज़्यादा पसंद है। अगर आप इनमें इन्वेस्ट करना चाहते हो तो डेफिनेटली कर सकते हो। आपने तो मुझे हमेशा इनको यूज़ करते देखा ही होगा, मुझे ये बहुत पसंद है सच में। यहाँ पर देखो मैंने अच्छे से फाउंडेशन को ब्लेंड कर लिया है और आप देख सकते हो इसकी जो कवरेज है वो बहुत ज़्यादा फुल कवरेज नहीं है, ठीक है। दूसरी चीज़ ये कि बहुत ही नेचुरल सी फिनिश दे रहा है। अगर आप ध्यान से देखो मतलब एकदम स्किन लाइक फिनिश मुझे मिल रही है। अब मैं अपने फेस के हाफ साइड पे लगाऊंगी Insight Pro का full coverage foundation एंड उतनी ही क्वांटिटी मैंने यहाँ पे ली है। और इसको ब्लेंड करने के लिए मैं यूज़ कर रही हूँ मार्स का ही फाउंडेशन ब्लेंडिंग ब्रश, जो कि दूसरी टाइटन ऑफ टूल्स वाली रेंज में से है। ये भी ब्रश अच्छा है बट वो वाला मेरा ज़्यादा फेवरेट है। यहाँ पर आप देखो इसकी कवरेज फाउंडेशन की कितनी फुल कवरेज ये मुझे दे रहा है, फिनिश भी बहुत अच्छी है। अगर आपको पार्टी फंक्शन के लिए कोई अच्छा full coverage foundation चाहिए आप डेफिनेटली इसको ट्राई कर सकते हो। मुझे मतलब ये दोनों ही फाउंडेशन पसंद है बट एक फाउंडेशन ज़्यादा पसंद है, वो कौन सा है वो मैं आपको बाद में बताऊंगी। फेस्टिवल सीज़न स्टार्ट हो चुका है और मैं अपने चैनल पे लेकर आने वाली हूँ बहुत अच्छे अच्छे मेकअप लुक, जो कि ऑलरेडी मैं एक दो शूट भी कर चुकी हूँ, बस एडिट करके डालना बाकी है। जैसे कि नवरात्रि मेकअप लुक है, करवा चौथ मेकअप लुक है, आगे दिवाली मेकअप लुक आएगा, फेस्टिव मेकअप लुक आएगा, तो काफ़ी सारे मेकअप लुक आने वाले हैं जिनमें हम नए नए प्रोडक्ट्स का यूज़ करेंगे। तो चैनल पे बने रहना, आपको नए नए मेकअप लुक नए नए प्रोडक्ट्स के साथ देखने को मिलेंगे। सो, दोनों ही फाउंडेशन ब्लेंड हो चुके हैं। तो यहाँ पर आप क्लियरली देख सकते हो कि जो HD foundation है वो बहुत ही आपको नेचुरल कवरेज दे रहा है एंड बहुत नेचुरल लग भी रहा है, स्किन लाइक फिनिश दे रहा है। दूसरी तरफ जो full coverage foundation है ये आपको दे रहा है पार्टी लाइक फिनिश, आपको जैसे एक full coverage foundation चाहिए होता है। एंड एक चीज़ और यहाँ पर आप देख रहे हो कि मैं क्या कर रही हूँ, मैं ये देख रही थी कौन सा फाउंडेशन कितना ट्रांसफ़र हो रहा है। तो जो HD foundation है वो कुछ खास ट्रांसफ़र नहीं होता, बहुत ही मामूली सा होता है, लेकिन जो full coverage foundation है वो अच्छा खासा ट्रांसफ़र हो जाता है, इसलिए आपको उसे अच्छे से सेट करना होगा। और ब्लेंड करते टाइम आप सेटिंग स्प्रे का यूज़ कर सकते हो और उसके बाद आप पाउडर से उसको सेट करो, then फिर से आप सेटिंग स्प्रे का यूज़ करोगे ना तो आपका फाउंडेशन बहुत अच्छे से सेट हो जाता है। तो गाइज़ आपको इन दोनों में से कौन सा फाउंडेशन पसंद आया मुझे ज़रूर बताना। देखो फाउंडेशन दोनों ही अच्छे हैं। अगर आपकी स्किन ना काफ़ी ड्राई स्किन है तो आप ये full coverage foundation use करो, ये थोड़ा सा हाइड्रेटिंग है, ठीक है। अगर आप मेरी तरह कॉम्बिनेशन स्किन वाले हो या अगर आप ऑयली स्किन वाले भी हो तो विंटर्स अब आ रहे हैं तो आप इसका यूज़ कर सकते हो। ये ना बहुत ही नेचुरल लुक देता है और ट्रांसफ़र भी नहीं होता और ना ही कुछ ये खास ऑक्सीडाइज होता है, तो इस वजह से ना मैं इसको डेली बेसिस पे यूज़ कर रही हूँ। हाँ, यही अब फाउंडेशन जिसको मैं आजकल यूज़ करना पसंद कर रही हूँ। इसके अकॉर्डिंग इसे मैं आगे ज़रूर विंटर्स में जो फेस्टिवल्स आएंगे या कोई फंक्शन आएगा इसका यूज़ करूँगी, इसको अच्छे से सेट करके, क्योंकि ये थोड़ा सा ट्रांसफ़र हो जाता है। तो बाकी फाउंडेशन दोनों अच्छे हैं, आप अपनी स्किन टाइप के अकॉर्डिंग चूज़ कर लेना। तो अगर आपको आज की वीडियो पसंद आई हो, वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना और आप मुझे इंस्टाग्राम पे ज़रूर फॉलो कर लेना guys. So thank you, thanks for watching.